Students welcome to our channel. आज हम देखने वाले हैं line by line explanation of geography chapter one, that is resources and development of class tenth. ठीक है बच्चों, देखिए ये जो चैप्टर है रिसोर्सेज एंड Development, इसको हम दो चीज़ों पे बेस्ड करके देख सकते हैं, एक रिसोर्सेज, दूसरा Development। चैप्टर्स की ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग से पहले चैप्टर की जो हेडिंग है उसका क्या मतलब है वो समझना हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि उससे हमें चैप्टर का ओवरव्यू मिल जाता है। ओवरव्यू, ठीक है। अब रिसोर्सेज एंड Development में हम सबसे पहले देखेंगे कि रिसोर्सेज क्या-क्या होते हैं, ठीक है। There are different kinds of resources, ठीक है। फिर उनके भी सब कैटेगरीज होती है, फिर वो अलग डिवाइडेड हो रहे होते हैं। तो हम उसमें रिसोर्सेज देखेंगे और रिसोर्स होता क्या है इसकी डेफिनेशन भी देखेंगे, जो एक इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है। फिर Development, तो रिसोर्सेज से Development कैसे होती है, how resources lead, resources leads to the development of the country, ठीक है, या Development ऑफ अ कंट्री। किसी भी कंट्री की Development रिसोर्सेज कैसे हिंडर करती हैं, कैसे होती है, ये है हमारा chapter. Everything available in our environment which can be used to satisfy our needs. It is technologically accessible, economically feasible and culturally acceptable is termed as a resource. अब यहाँ पे हमारे तीन जो शब्द है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर रिसोर्स की डेफिनेशन आती है, देखो पहला क्वेश्चन इस चैप्टर से आने का क्या है, what is a resource, define resource. तो रिसोर्स की आपकी डेफिनेशन हो गई डिफाइन करने के लिए। और अगर आपकी डेफिनेशन में से ये तीन वर्ड्स मिसिंग है, ये तीन वर्ड्स मिसिंग है, that is your technologically accessible, economically feasible, culturally acceptable, ये तीन वर्ड अगर आपके मिस हो जाते हैं इस डेफिनेशन से तो आपको ज़ीरो मार्क्स दिए जाते हैं और आपको हाफ मार्क्स भी नहीं मिलता है। ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है। अब ये रिसोर्स की डेफिनेशन है क्या, तो everything available in our environment, मतलब हमारी जो एनवायरनमेंट है, हमारी जो आसपास की सराउंडिंग्स है, वहाँ पे जो भी चीज़ें अवेलेबल है जो सेटिस्फाई करती है हमारी नीड को, मतलब कि हमें कोई भी ज़रूरत है, let's say मुझे चाहिए, मुझे, अ, प्यास लग रही है तो मुझे पानी की ज़रूरत है, मैं पानी पीऊँगी, तो पानी मेरे लिए क्या हो गया, रिसोर्स हो गया। मैं ज़मीन पे रहती हूँ, मैं धरती पे रहती हूँ, मैं लैंड पे रहती हूँ, तो लैंड क्या है मेरे लिए, रिसोर्स है, ठीक है। और क्या एग्जाम्पल हो सकता है इसका कि जैसे हम खाना खाते हैं तो खाना हमें पेड़ से मिलता है, पेड़ सॉइल में ग्रो होते हैं, तो सॉइल क्या है मेरे लिए, रिसोर्स है, ठीक है। तो ये क्या कर रहे हैं, सेटिस्फाई कर रहे हैं मेरी नीड को, which is Provided it is technologically accessible. Technologically accessible का मतलब कि मैं उसको एक्सेस कर पाऊँ। देखो, पानी को मैं एक्सेस कर सकती हूँ, सॉइल को मैं एक्सेस कर सकती हूँ, but let's say gold, gold जो है ये बहुत अच्छा आपका एग्जाम्पल हो जाएगा। गोल्ड एक रिसोर्स है या नहीं, वो हम देखेंगे कि अगर वो टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है और इकोनॉमिकली फीजिबल भी है और कल्चरली एक्सेप्टेबल भी है, तो हम हमें पता चलेगा कि कोई चीज़ रिसोर्स है या नहीं। अगर इन तीनों क्राइटेरिया में गोल्ड फिट बैठ जाता है तो गोल्ड भी एक रिसोर्स हो जाएगा। टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल का मतलब क्या मैं गोल्ड को निकाल सकती हूँ, क्या मैं माइन से, माइन से और मतलब गोल्ड को माइन कर सकती हूँ? ऑफ कोर्स कर सकती हूँ। तो मेरे पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि मैं गोल्ड को निकाल सकती हूँ। इकोनॉमिकली फीजिबल, इकोनॉमिकली फीजिबल का मतलब क्या है कि मुझे पता चला लेट्स से ये जगह है एक्स, इस जगह पे गोल्ड है। अब ये जो जहाँ पे जगह है जहाँ पे ये गोल्ड प्रेजेंट है, यहाँ पे मान लो कि जो गोल्ड प्रेजेंट है उसका अमाउंट लगभग रुपीज़ टेन थाउजेंड है। वैसे तो सोने के रेट दिन पे दिन बढ़ते जा रहे हैं, बट फिर भी लेट्स से दस हज़ार है। लेकिन इसको निकालने के लिए जो मुझे मशीनरी चाहिए होगी, जो मुझे लेबर चाहिए होगी, है ना, फिर थोड़ा आसपास की जगह डिटेक्ट करने के लिए, खोदने के लिए, फिर गड्ढा भरने के लिए मुझे जो है पैसे चाहिए होंगे, ठीक है, मुझे मनी चाहिए होगी, इकोनॉमिक फैक्टर्स होंगे। मैं और इन सब में चीज़ों की कॉस्ट में ऐड करती हूँ तो मेरा कम से कम पचास हज़ार का खर्चा पड़ रहा है। अब पचास हज़ार लगा के मैं दस हज़ार का गोल्ड निकाल रही हूँ, तो ये क्या मेरे लिए कोई सौदे की बात है? बिल्कुल नहीं। मैं पचास हज़ार खर्च भी करूँगी और मेरे चालीस हज़ार वेस्ट हो जाएंगे, क्योंकि गोल्ड तो चलो मुझे मिल गया, उसको चाहे मैं बेचूँ चाहे मैं अपने पास रखूँ, पर कीमत तो उस निकालने में गोल्ड की दस हज़ार रुपये है। तो क्या वो इकोनॉमिकली फीजिबल है? नहीं। तो रिसोर्स वही चीज़ होगी जो इकोनॉमिकली फीजिबल होगी and culturally acceptable. Culturally acceptable का मतलब क्या है? अब जैसे गोल्ड ही ले लेते हैं। अब गोल्ड हमारे, हमारा जो कल्चर है, इंडियन कल्चर, इस हमारे, हमें जो है गोल्ड को प्रेफरेंस दी जाती है, ठीक है, गोल्ड लोग पहनते हैं। तो इन सारी चीज़ों में क्या है कि लोगों के पास कहीं ना कहीं गोल्ड होता है, लोगों को गोल्ड पहनना पसंद होता है। तो हमारे कल्चर ने उस चीज़ को एक्सेप्ट करा हुआ है कि अगर गॉडेस है तो goddess is wearing a lot of golds, jewels, सारी ज्वेलरीज उनकी गोल्ड की होगी, उनके गले का हार गोल्ड का होगा, उनके टॉप्स गोल्ड के होंगे, ये सारी चीज़ें। तो कल्चरली वो चीज़ एक्सेप्टेबल भी है। तो लोग अगर मार्केट में मैं गोल्ड को बेचूंगी तो लोग गोल्ड को ख़रीदेंगे भी, क्योंकि अगर मान लो मैं कोई नया प्रोडक्ट ले लेती हूँ, एक्स वाई ज़ी कोई प्रोडक्ट है, कोई भी नया प्रोडक्ट है, एग्जाम्पल है ये, ठीक है, और ये जो प्रोडक्ट है अगर कोई इसको ख़रीदेगा ही नहीं तो क्या मेरा इस प्रोडक्ट को निकालने का, इस पर कॉस्टिंग करने का कोई फ़ायदा है? कोई फ़ायदा नहीं है। तो यहाँ से ये रिसोर्स का हो जाता है और ये एक फर्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके इस चैप्टर का। अब देखो ये जो है ना, ये ट्रायंगल जो है ये आपको पता होना चाहिए। क्यों पता होना चाहिए? देखो The process of transformation of things available in our environment involves an interactive relationship between nature, technology and institutions. Human beings interact with nature through technology and create institutions to accelerate their economic development. अब क्या होता है कि हम क्या करते हैं, जो प्रोसेस होता है ना कि कोई भी चीज़ हमारी सराउंडिंग्स में अवेलेबल है, उस चीज़ को, मतलब जो भी चीज़ मेरी सराउंडिंग्स में अवेलेबल है, relationship between nature, technology and institutions, वो एनवायरनमेंट में अवेलेबल है, ठीक है, तो वो कहीं ना कहीं नेचर में हुई। अब इस नेचर के साथ ह्यूमन बीइंग को इंटरेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि ह्यूमन बीइंग जो है, ह्यूमन बीइंग के पास टेक्नोलॉजी होगी, इंस्टीट्यूशंस होंगे, तभी वो नेचर के साथ इंटरेक्ट करके उस पर्टिकुलर रिसोर्स का फ़ायदा उठा पाएगा। Let's say gold, gold nature में है, गोल्ड, गोल्ड नेचर में है, ठीक है। अब मेरे पास टेक्नोलॉजी होनी चाहिए गोल्ड निकालने की, मेरे पास मशीनरी होनी चाहिए, मुझे पता होना चाहिए कि गोल्ड, अब देखो गोल्ड जो है चमकता धमकता वैसे ही नहीं आ जाता है जब मैं उसको निकालती हूँ, बहुत गंदा होता है, उसको साफ़ सफाई करती हूँ, रिफाइनिंग करती हूँ, या आप आगे जाके साइंस में और पढ़ोगे तो यहाँ पे टेक्नोलॉजी का यूज़ होगा मेरे पास। फिर इंस्टीट्यूशंस, इंस्टीट्यूशंस का यहाँ पे क्या मतलब हो गया, अब जैसे कि मैं कुछ निकाल रही हूँ, अगर मान लो गवर्नमेंट ने इस चीज़ पे बैन लगाया हुआ कि गोल्ड अब निकालना ही नहीं है, तो क्या मैं निकाल सकती हूँ? नहीं, वो इलीगल एक्ट होगा, ठीक है। अपने फ़ायदे के लिए मैं एक पल को वो चीज़ कर भी सकूँ, पर कल को मैं पकड़ी जा सकती हूँ। तो एक तो इंस्टीट्यूशंस में वो केस आ सकता है। दूसरा क्या होता है कि जब भी कोई भी आप चीज़ माइन करने जाते हो, कुछ भी होता है, तो आपको वहाँ पे जो है आपके पास प्रूफ होना चाहिए कि कोई भी इंसान आपसे पूछ ले that why are you doing this, तो आपके पास गवर्नमेंट ऑर्डर्स होने चाहिए या किसी भी कंपनी का होना चाहिए जो कि आपका वैलिड हो, ठीक है। वो आप, आपका कोई भी इलीगल नहीं होना चाहिए। तो रिलेशनशिप होना चाहिए बिटवीन फिजिकल एनवायरनमेंट यानी कि नेचर, टेक्नोलॉजी और इंस्टीट्यूशंस। और यहाँ पे मेजर रोल प्ले करते हैं ह्यूमन बींग्स, क्योंकि वो इन तीनों का इंटरकनेक्शन एक दूसरे के साथ करवा देते हैं, ठीक है। उसके बाद हमारे, हमें यहाँ पे पता चलता है कि ह्यूमन बींग्स जो है वो इंटरैक्ट करते हैं नेचर के साथ, ठीक है। Human beings, human beings H B, human beings समझ लो और कुछ मत समझना, ठीक है। तो H B human beings interact करते हैं नेचर के साथ, और नेचर के साथ इंटरैक्ट करते हैं टेक्नोलॉजी की वजह से, and create institutions to accelerate their economic development. और वो क्या करते हैं, बनाते हैं, किसे बनाते हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशंस बनाते हैं जिनसे उनकी क्या हो, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो। ऐसे इंस्टीट्यूशंस बनाते हैं जिनसे उनकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, यानी कि अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, अपने फ़ायदे के लिए इंसान उसे बेचता है प्रोडक्ट को, और लोगों की नीड सेटिस्फाई होती है उन सारी चीज़ों से। क्लियर? उसके बाद जो है अब यू ये जो है हमारे पास रिसोर्सेज, रिसोर्सेज फ्री गिफ्ट है नेचर के, ये बहुत लोगों ने माना है, पर ऐसे नहीं है, क्योंकि रिसोर्स जो है वो बहुत ज़्यादा लिमिटेड है और हमें उनका यूज़ बहुत ज़्यादा वाइजली करना चाहिए। ह्यूमन बींग्स जो है वो एक असेंशियल कंपोनेंट है रिसोर्स के। ह्यूमन जो है वो खुद सबसे बड़ा रिसोर्स है, ठीक है। क्यों रिसोर्स है ह्यूमन सबसे बड़ा रिसोर्स, मतलब ह्यूमन बीइंग सबसे बड़े रिसोर्स क्यों है? क्योंकि वो मटीरियल, जो मटीरियल अवेलेबल है एनवायरनमेंट में, उसको रिसोर्स में कन्वर्ट करते हैं और उसको यूज़ करते हैं। अब क्या था, आज से चालीस पचास मतलब बहुत ज़्यादा डिकेड्स पहले अगर लोगों को, मतलब ये तो मैं उस टाइम पे लोगों को नॉलेज थी, बट ये लगा लो कि मैं बहुत पहले की बात कर रही हूँ, जो अर्ली टाइम पीरियड जब आदि मानव वगैरह हुआ करते थे, वहाँ उस टाइम पे भी गोल्ड था, ठीक है, अभी भी गोल्ड है। फ़र्क क्या है, उस टाइम पे उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं थी, उस टाइम पे मटीरियल था, पर उन्होंने उस मटीरियल को रिसोर्स में ट्रांसफॉर्म नहीं कर पाए थे, अब वो कर चुके हैं, ठीक है, तो इसलिए अब यूज़ कर पा रहे हैं रिसोर्स को एज ए रिसोर्स। अब यहाँ पे जो है क्लासिफिकेशन, अब देखो एक चीज़ याद रख लो, क्लासिफिकेशन और ज्योग्राफी दोनों का एक दूसरे से ऐसा इंटरकनेक्शन है कि ज्योग्राफी में क्लासिफिकेशन ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता है। तो बच्चे परेशान हो जाते हैं कि हाँ इसमें इतने क्लासिफिकेशन है, कभी किसी बेसिस पे है, कभी किसी बेसिस पे है। तो बेसिस, बेसिस मतलब कोई एक पर्टिकुलर क्राइटेरिया ले लिया है आपने और आप उस बेसिस पे क्लासीफाई कर रहे हो, ठीक है। तो ज्योग्राफी में क्लासिफिकेशन होते रहते हैं, तो उसकी आदत डालो, उसको अपने साथ जोड़ लो, क्योंकि बहुत क्लासिफिकेशन पढ़ने आगे। तो on the basis of origin, origin मतलब कि on the basis of origin means कि वो ओरिजिनेट कहाँ से हुए हैं, आए कहाँ से है, तो उस बेसिस पे बायोटिक और एबायोटिक रिसोर्स है। एग्जॉस्टेबिलिटी, एग्जॉस्ट कितना करेंगे मतलब रहेंगे कितना, तो उस बेसिस पे रेन्यूएबल, नॉन रेन्यूएबल। ओनरशिप, खरीद किसने रखा है, तो individual, community, national, international. On the basis of status of development मतलब डेवलपमेंट किस तरीके का हो रहा है, develop potential, developed reserves, stock, ठीक है, यहाँ कॉमा आएगा। ये हो गया क्लासिफिकेशन। अभी हम इसको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन देखेंगे। अब देखो पहले ये देख लो, रिसोर्स दो तरीके के होते हैं, पहला नेचुरल रिसोर्स, दूसरे human resource. Natural resource, human resource में आपके आ जाते हैं स्ट्रक्चर्स और इंस्टीट्यूशंस, क्योंकि ये ह्यूमन ने खुद बनाया हुआ है, क्वांटिटी और क्वालिटी। और फिर नेचुरल रिसोर्स में रेन्यूएबल, नॉन रेन्यूएबल। रेन्यूएबल में कंटिन्यूस और फ्लो और बायोलॉजिकल। कंटिन्यूस फ्लो मतलब जो है ही है, तो वाटर हो गया, और, और बायोलॉजिकल जैसे कि फॉरेस्ट वगैरह हो गई, वाइल्ड लाइफ हो गई, ये सब। फिर नॉन रेन्यूएबल में we have recyclable metals, ओ रिसाइकलेबल, रिसाइकलेबल मतलब जो रिसाइकल हो सकते हैं, और नॉन रिसाइकलेबल, रिसाइकलेबल मतलब कि मेटल्स, मेटल्स आपके रिसाइकलेबल है, बट फॉसिल फ्यूल्स आपके नॉन रिसाइकलेबल है। क्लियर?
अब देखो, ये तो फ्लो चार्ट था क्लासिफिकेशन ऑफ रिसोर्स कि ह्यूमन और नेचर, ये आप याद रख लेना, बाकी इसमें इतना ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। अ, उसके बाद आ जाता है डेवलपमेंट ऑफ रिसोर्स। ओके, तो यहाँ पे क्या है कि ये जो हमारा यहाँ पे ना पहले एक टॉपिक होता था आपका, जिसमें आपको पढ़ा, बड़ा, अ, बताया जाता था टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज के बारे में, ठीक है, टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज के बारे में बताया जाता था, जिसमें आपको ये बायोटिक, ए बायोटिक और ये सब ना लाइन बाय लाइन एक्सप्लेन किए जाते थे। इसके एग्जाम्पल्स भी थे और इस टॉपिक से आपके एम सी क्यूज़ भी आया करते थे। लेकिन क्योंकि ये टॉपिक यहाँ पे नहीं है, ये सी बी एस ई ने इस बार डिलीट कर दिया है, ठीक है, तो ये टॉपिक फिर डेफिनेटली अब हम लोग नहीं पढ़ेंगे। लेकिन मैं आपको एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग के लिए बता देती हूँ। बायोटिक मतलब लिविंग, ए बायोटिक मतलब नॉन लिविंग। ऐसे हमारे रिसोर्सेज जो लिविंग है, ठीक है, वो हो जाएँगे आपके, अ, बायोटिक रिसोर्सेज, जैसे कि human beings, flora fauna, fisheries, livestock. फिर एबायोटिक में क्या हो जाएँगे, जो जी नहीं सकते, जैसे कि मतलब नॉन लिविंग है तो रॉक, मेटल्स। फिर ऐसी एग्जॉस्टिबिलिटी में रेन्यूएबल, नॉन रेन्यूएबल, तो रेन्यूएबल जो रिन्यू हो सकते हैं दोबारा से, फ्लरिश हो सकते हैं, नॉन रेन्यूएबल जो नहीं हो सकते दोबारा से जनरेट। इंडिविजुअल मतलब मैंने अकेले ने ओन किया हुआ है, कम्युनिटी मतलब चार पाँच लोगों ने पैसे मिला के एक जगह को ओन किया हुआ है, तो वो पूरी कम्युनिटी हो गई। फिर नेशनल, नेशनल मतलब पूरे देश ने होल्ड करा हुआ है, देश का है ये। लाइक आपके जो घर है वो कहने को इंडिविजुअल है, लेकिन अगर किसी दिन सरकार बोलती है कि हमें यहाँ पे अच-, अ, कुछ बनवाना है, लाइक हॉस्पिटल बनवाना है, तो आपको अपना घर देना पड़ेगा। फिर सरकार आपको जहाँ शिफ्ट करेगी आपको वहाँ जाना पड़ेगा, क्योंकि अल्टीमेटली उस केस में आपका जो इंडिविजुअल घर है वो आपकी नेशनल प्रॉपर्टी है, वो एक तरह से नेशनल रिसोर्स है, क्योंकि अगर अच्छे काम के लिए हो रहा है तो हो सकता है। फिर इंटरनेशनल मतलब जो बाहर के लोगों के रिसोर्सेज है वो इंटरनेशनल हो गए, ठीक है। फिर on the basis of status of development, तो पोटेंशियल रिसोर्स, पोटेंशियल रिसोर्स क्या होते हैं, जिनमें पोटेंशियल है कि ये आगे डेवलपमेंट में हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि राजस्थान है, गुजरात है, बहुत सारी धूप है, लेकिन क्या है हमारे पास टेक्नोलॉजी ही नहीं है कि हम उसको अच्छे से यूज़ कर पाए। डेवलप, डेवलप मतलब वो रिसोर्सेज जिनको यूज़ करके हम डेवलप हो चुके हैं। फिर स्टॉक क्या होता है, स्टॉक ये होता है कि ह्यूमन बींग्स जो हैं उनके पास टेक्नोलॉजी नहीं है रिसोर्सेज को एक्सेस करने की। इसका बहुत पॉपुलर एग्जाम्पल है एच टू ओ का। एच टू ओ में जो हाइड्रोजन है वो हम, वो बहुत ज़्यादा रिच सोर्स ऑफ एनर्जी है, लेकिन हमें पता ही नहीं है उसको यूज़ कैसे करते हैं, तो वो हम नहीं निकाल सकते हैं। फिर रिजर्व, रिजर्व्स में क्या है, हमें पता है हमारे पास टेक्नोलॉजी है, पर हमारी मर-, हम चाहते ही नहीं उसे यूज़ करना कि उसको हमने फ्यूचर के लिए रख रखा है कि ताकि आ-, आने के फ्यूचर में कभी यूज़ करना हो तो हम इसे यूज़ कर पाए।
ओके, फिर है Development of Resources। ठीक है, रिसोर्सेज जो है वो बहुत ज़्यादा वाइटल है ह्यूमन सर्वाइव, ह्यूमन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ह्यूमन लाइफ के लिए, ताकि उनकी quality life, quality of life maintain रहे। ठीक है, लोग मानते हैं कि, अ, ये जो हमारे रिसोर्सेज है ये फ्री गिफ्ट है नेचर का, और इसी की वजह से जो ह्यूमन बींग्स है वो इनडिस्क्रिमिनेटली, मतलब कि बिना डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन कर ही नहीं रहे हैं कि इसको यूज़ करते हैं इसको यूज़ नहीं करते, वो ऐसा कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर रहे हैं, वो करे ही जा रहे हैं, यूज़ करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं, करे जा रहे हैं रिसोर्सेज को, जिससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। क्या क्या प्रॉब्लम हो रही है? प्रॉब्लम ये हो रही है कि हमारे रिसोर्स कम हो रहे हैं। क्यों कम हो रहे हैं? क्योंकि satisfying the greed of few individual, क्योंकि कुछ लोगों के पास पैसा है तो वो क्या करते हैं, पैसों का यूज़ करके जो है रिसोर्सेज को लिए जा रहे हैं, लिए जा रहे हैं अपनी ग्रीड को सेटिस्फाई करने के लिए। सिर्फ कुछ लोगों की ग्रीड, ग्रीड मतलब लालसा, लालच को सेटिस्फाई करने के लिए रिसोर्सेज का डिप्लीशन हो रहा है। उसके बाद क्या हो रहा है, कुछ लोगों के हाथ में रिसोर्सेज है, कुछ लोगों के हाथ में रिसोर्सेज नहीं है, तो इससे क्या हो रहा है, जिनके पास है वो तो भाई रिच हो जाएँगे, तो हैव और हैव नॉट में सोसाइटी डिवाइड हो रही है और रिच एंड पुअर में हो रही है। और मैं क्या कह सकती हूँ, इनडिस्क्रिमिनेट एक्सप्लॉयटेशन। इनडिस्क्रिमिनेट एक्सप्लॉयटेशन मतलब रिसोर्स को भाई साहब एक्सप्लॉइट करे जा रहे, करे जा रहे, करे जा रहे, उसको तो भाई सांस ही नहीं लेने दे रहे। लाइक इट इज़ लाइक कि भाई बस हमें रिसोर्स मिल गया, अब इसके पीछे ही पड़े रहो। इसकी वजह से क्या हो रहा है, इकोलॉजिकल क्राइसिस हो रहे हैं, जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग हो गया, ओजोन लेयर हो गया, एनवायरमेंटल पोल्यूशन, लैंड डिग्रेडेशन। और ये सब क्यों हो रहा है? मेन रीज़न इज़ जो गैशियस एफ्लुएंट्स होते हैं, जो गैशियस एफ्लुएंट्स होते हैं, जो केमिकल्स होते हैं, है ना, जो वाटर में रिलीज़ कर देते हैं, एयर में रिलीज़ कर देते हैं लेफ्ट अनट्रीटेड। ठीक है, ओके। अब क्या है कि अगर जो है, अगर, अ, इक्वाइटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो रिसोर्सेज का, ये बहुत ज़्यादा एसेंशियल है ताकि क्वालिटी ऑफ लाइफ मेंटेन रहे और ग्लोबल पीस बना रहे। इक्वाइटेबल, अ, डिस्ट्रीब्यूशन मतलब कि हर एक एसेंशियल चीज़ें जो है वो हर जगह पे प्रेजेंट हो, और अगर यही ट्रेंड जो अभी चल रहा है ये आगे भी चलता रहेगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। इसी वजह से हमारी, मतलब हमारा प्लानट जो है वो डेंजर में है, उसका फ्यूचर। इसीलिए रिसोर्स प्लानिंग, रिसोर्स प्लानिंग मतलब रिसोर्सेज हमारे पास हैं, उनकी प्लानिंग करना, उनको कैसे यूज़ करना है, ये जो है रिसोर्स प्लानिंग ये बहुत ज़्यादा एसेंशियल हो जाता है, जिससे सस्टेनेबल एग्जिस्टेंस का एक कंपोनेंट है, फिर सस्टेनेबल Development इसका सॉल्यूशन होता है। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो तीन है ना, ये इम्पॉर्टेंट, ठीक है, ये तीनों इम्पॉर्टेंट है। अब देखो सस्टेनेबल Development, अगर आपने इकोनॉमिक्स का चैप्टर 1 पढ़ा होगा तो आपको पता होगा, नहीं पढ़ा तो यहाँ पढ़ लो। सस्टेनेबल Development का मतलब क्या होता है, Development should take place without damaging the environment and development in the present should not compromise with the needs of the future generation.
इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो डेवलपमेंट हो रहा है प्रेजेंट टाइम में, कि दुनिया आगे बढ़ रही है, डेवलप हो रही है, ये होना चाहिए हमारे एनवायरनमेंट को डैमेज किए बिना, विदाउट डैमेजिंग दी एनवायरनमेंट। और जो डेवलपमेंट आज के टाइम में हो रहा है ना, वो इस चीज़ को प्रॉमिस करे कि हमारे फ्यूचर जनरेशन को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। एक एग्जाम्पल एग्जाम्पल क्या है, वाटर, ठीक है। वाटर को हम क्या करें, देखो पानी जो है ना वो जितना है धरती पे उतना ही रहेगा, but the thing is fresh water हमारे पास सिर्फ थ्री परसेंट है, ठीक है, थ्री नहीं शायद वन परसेंट है, समथिंग लाइक that, ठीक है, जिसका जो है कुछ परसेंटेज जो है वो ग्लेशियर्स के फॉर्म में होता है, ये बात सबको पता है। अब इसी रीज़न की वजह से क्या होता है, हम्म, एक सेकेंड, तो इस रीज़न की वजह से क्या होता है कि यहाँ पे हमारे नहीं थ्री नहीं शायद वन परसेंट होता है, I let you know the correct data. तो यहाँ पे क्या है, वाटर हमारे पास जितना है उतना है, बट फ्रेश वाटर हमारे पास लिमिटेड है, we have fresh water limited, ठीक है। अब उस फ्रेश वाटर में क्या है, हम क्या करते हैं उसको पल्यूट करे जा रहे हैं, पल्यूट करे जा रहे हैं तो वो पीने लायक है नहीं है, तो कहीं ना कहीं फ्यूचर जनरेशन को सफ़र करना पड़ेगा। डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, ठीक है, अभी तो हम लोग इंडस्ट्रीज़ बना रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, पेड़ काट काट के, फ्यूचर जनरेशन को सफ़र करना पड़ेगा। When they are not able to breathe properly, उनको ऑक्सीजन सिलेंडर्स चाहिए होंगे। तो है ना, ऐसा डेवलपमेंट अच्छा है, ऐसी इंडस्ट्रीज़ बनाना अच्छा है जब आप लोगों को प्रॉब्लम हो सांस तक लेने में, राइट। तो ये हो गया आपका sustainable development by Rio de Janeiro Earth Summit 1992। अब क्या है, यहाँ पे 1992 में 100 स्टेट्स जो थी उस वो यहाँ पे मिले थे ब्राज़ील में, रियो दी जेनेरियो, ठीक है, मैं इससे हाईलाइट कर रही हूँ, रियो दी जेनेरियो ब्राज़ील में मिले थे। ये सबसे पहला, ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला इंटरनेशनल अर्थ समिट था, ठीक है। समिट जो है उस वो इशू क्या था, for addressing urgent problems of environmental protection and social economic development at the global level. मतलब कि हम जो है सोशली और इकोनॉमिकली डेवलपमेंट भी करें और सिर्फ अपनी कंट्री लेवल पे नहीं करें बल्कि पूरा ग्लोबल लेवल पे करें, और साथ ही साथ इन्वायरमेंट भी हमारी प्रोटेक्ट होती रहे। द असेंबल्ड लीडर जो है इन्होंने साइन किया था global climatic change, biological diversity इनका, और इन्होंने एक एजेंडा 21 अडॉप्ट किया था, ठीक है, जिससे ये sustainable development in the twenty first century achieve करेंगे। अब इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ये है कि ये पहली इंटरनेशनल मीटिंग थी और इसका इन्होंने अडॉप्ट किया था twenty agenda 21 for achieving sustainable development in twenty first century. Twenty first century में करना था इसलिए एजेंडा 21 था। एजेंडा 21 में क्या था ये हम आगे देखेंगे, लेकिन रियो दी जेनेरियो में ये डिसाइड हुआ था कि हर एक जो कंट्री है वो अपना एजेंडा 21 रखेगी और वो क्या करेंगे, और मेन क्या था इसका, environmental protection and social economic development at the global level. ये क्या था इसका, ये था, ये यहाँ पे एम था, ये उनका डिसाइड हुआ था, ठीक है, कि हमें ये चीज़ करनी है और इस चीज़ को करने के लिए उन्होंने एजेंडा 21 को अडॉप्ट किया था।
ठीक है, अब एजेंडा 21 क्या है? तो एजेंडा 21 और मतलब ये दोनों ना एक दूसरे से कनेक्टेड ही हैं। यहाँ पे क्या था कि जो डिक्लेरेशन साइन हुई थी वर्ल्ड लीडर्स पे इस टाइम पे, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, important in the sense one marker में पूछी जा सकती है, जो रियो दी जेनेरियो ब्राज़ील में हुई थी। इट एम्स, ठीक है, देखो भाई, it aims at achieving global sustainable development. उसने एम किया था at achieving global sustainable development होना चाहिए ग्लोबल लेवल पे, ठीक है। और क्या था, it's to combat environmental damage, poverty, इन सारी चीज़ों को दूर करना था, ठीक है। म्यूचुअल नीड, शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सब होना चाहिए। और मेजर ऑब्जेक्टिव क्या था कि हर एक लोकल गवर्नमेंट का खुद का लोकल एजेंडा 21 होना चाहिए था, क्योंकि सबको पता है कि हम यहाँ पे बहुत बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं कि ये कं-, ये पूरा वर्ल्ड है, तो पूरे वर्ल्ड में चेंज एकदम से नहीं आ सकता है, जबकि जब तक एक कंट्री की हर छोटी सी स्टेट की हर छोटी सी जगह पे चेंज ना हो। अगर इस जगह चेंज आए, इधर चेंज आए, इधर चेंज आए, पूरी स्टेट में चेंज आए, ऐसे पूरी कंट्री में आए और ऐसे पूरे वर्ल्ड में चेंज आ जाएगा। लेकिन चेंज हमेशा लोकल लेवल से ही स्टार्ट होता है, एकदम से ब्रॉडर लेवल पर आप चेंज नहीं लेकर आ सकते हो। अब रिसोर्सेज बहुत सारे हैं, बहुत सारे स्टेप्स लिए गए, रिसोर्सेज जो है वो हमारे डेवलपमेंट के लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं हमें समझ में आ गया है, और हम, हम कैसे प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं अपने खुद के लिए, तो रिसोर्सेज की प्लानिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो प्लानिंग करने बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि कंट्री हमारी जैसे कि इंडिया है, हमारे पास ओवरऑल जो है वो बहुत सारे रिसोर्सेज हैं। देखो यहाँ पे ना आपको यही चीज़ कन्वे की जा रही है इस पैराग्राफ में कि हमारे यहाँ पे ना, हमारे इंडिया में ओवरऑल जो है, ओवरऑल पूरे इंडिया में सारे मिनरल्स हैं, वी हैव ऑल मिनरल्स, ठीक है, सारे के सारे ओर्स, मतलब मैं ये कह सकती हूँ जितने भी रिसोर्सेज चाहिए होते हैं ना, सारे रिसोर्सेज इंडिया में अबंडेंस में अवेलेबल है। लेकिन इंडिया में अलग अलग स्टेट्स हैं, इंडिया में अलग अलग यूनियन टेरिटरीज़ हैं, उन जगहों में क्या है, वो जगहें अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं होती, और क्योंकि कभी कभार जो है इंटर स्टेट डिस्प्यूट्स भी हो जाते हैं, तो रिसोर्सेज भी स्टेट्स जो है वो शेयर करने से मना कर देती है। In some cases, not always, but बहुत कम चांसेस होते हैं, बट ऐसा हो जाता है, ठीक है। अब जैसे कि यहाँ पे आपको एग्जांपल दिया हुआ है कि जैसे स्टेट्स ऑफ मध्य, इनके पास रिच मिनरल और कोल डिपॉजिट्स हैं, ठीक है, और अरुणाचल प्रदेश में बहुत सारा जो है पानी ही पानी है, ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे वाटरफॉल्स हैं, बट इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा नहीं है। राजस्थान के पास सोलर एनर्जी है पर वाटर रिसोर्सेज नहीं है। कोल्ड लद्दाख है, आइसोलेटेड है पूरी कंट्री से, रिच कल्चरल हेरिटेज है, लेकिन डेफिशिएंट है वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर में और कुछ वाइटल मिनरल्स में। इसलिए हमें बैलेंस रिसोर्स की ज़रूरत होती है और रिसोर्स प्लानिंग हमें नेशनल, स्टेट, रीजनल और लोकल हर एक लेवल पे करनी चाहिए कि हमारे पास जितने भी रिसोर्सेज हैं हम कैसे उनको यूज़ कर रहे हैं। ओके, अब जो है resource planning, resource planning in India, resource planning in India, resource planning के तीन स्टेप होते हैं। पहला आइडेंटिफिकेशन एंड इन्वेंट्री। देखो बच्चा, इसमें क्या होता है ना कि पहले आप क्या करो, आप आइडेंटिफाई करो, लेट्स से गोल्ड है तो आप आइडेंटिफाई करो कि आपको रिसोर्स कौन कौन सा आपको चाहिए या कौन सा रिसोर्स है आपके पास, ठीक है, आइडेंटिफाई करो कहाँ पर है, कैसे है। इन्वेंट्री ऑफ रिसोर्स मतलब कितने अमाउंट में प्रेजेंट है और किस रीजन में प्रेजेंट है, ठीक है। अब जब आप ये काम करते हो ना तो आप इस काम में सर्वे करते हो जनरली, आप मैपिंग करोगे, आप उसकी क्वालिटी चेक करोगे, आप उसकी क्वांटिटी चेक करोगे। क्वांटिटी देखो मैंने आपको ये पहले भी बताया था कि अगर आप पचास हज़ार लगा के दस हज़ार का गोल्ड लेकर आ रहे हो तो वो सही नहीं है। तो आपको कैसे पता चला कि अंदर दस हज़ार का गोल्ड प्रेजेंट है ज़मीन के? क्योंकि आपने वहाँ पे उसकी क्वांटिटी चेक करी है, उसकी फिर आपने एस्टिमेशन भी चेक किया कि कितना प्राइस होगा, फिर मेजरमेंट करा आपने रिसोर्स का कि मुझे किस जगह पे हो सकता है लगभग मिल जाए। फिर पूरा प्लानिंग स्ट्रक्चर जो है वो इवॉल्व करना, प्लानिंग स्ट्रक्चर इवॉल्व किया, पूरी प्लानिंग करी है, प्रॉपर्टी प्लानिंग करी है कि कैसे जो है चीज़ें करनी हैं हमें, तो वो प्लानिंग करनी करी है आपने। उस प्लानिंग में आपके पास आपकी टेक्नोलॉजी होनी चाहिए, आपके पास स्किल होना चाहिए, आपके इंस्टीट्यूशनल सेटअप होना चाहिए ताकि आप इम्प्लीमेंट कर सको अपने रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान को, ये जो आपने प्लान बनाया है। उसके बाद matching the resource development plan with overall national development plan. अब आपके जो रिसोर्स डेवलपमेंट प्लान कि आप ऐसे ऐसे चीज़ें करोगे, इससे रिसोर्स भी हमारे हार्म नहीं होंगे, यूज़ होगा, डेवलपमेंट भी होगा और रिसोर्सेज भी एक्सप्लॉइट नहीं होंगे। और आप इसको नेशनल डेवलपमेंट प्लान से भी मैच कर सकते हो कि उसके साथ ये मैच हो रहा है नहीं हो रहा है, कुछ गड़बड़ है तो ठीक कर लो, क्योंकि फाइव ईयर प्लान अभी तो आपको अब नहीं बनते, लेकिन फर्स्ट फाइव ईयर प्लान जो है वो इंडिपेंडेंस के बाद लॉन्च हुए थे। तो उस टाइम पे ये चीज़ भी हेल्प होती थी कि अगर मुझे रिसोर्स की डेवलपमेंट करनी है तो रिसोर्स की डेवलपमेंट में अगर कोई पर्टिकुलर चीज़ है, लेट्स एक्स वाई जी कोई चीज़ है, कोई टॉपिक है, ठीक है, ये टॉपिक रिसोर्स डेवलपमेंट में भी है और ये नेशनल डेवलपमेंट में भी है, तो मैं क्या करूँगी, इस चीज़ को करूँगी ताकि दोनों चीज़ें फुलफिल हो जाए, नेशन वाइज भी और रिसोर्स वाइज भी। अब क्या है, ओके, तो जो हमारे अवेलेबिलिटी है रिसोर्सेज की, ये नेसेसरी है। किसी भी रीज़न का मुझे डेवलपमेंट करना है, रिसोर्सेज मेरे पास होने चाहिए, ठीक है। अब क्योंकि जो है मेरी अवेलेबिलिटी रिसोर्सेज की एब्सेंस थी मेरे पास, एब्सेंस थी टेक्नोलॉजी की, इंस्टीट्यूशंस की, तो इस वजह से भी हिंडर हो जाता है डेवलपमेंट। इसका आपको देखो बहुत अच्छे से एग्जाम्पल दिया हुआ है। कहीं ना कहीं ना अगर आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, या आप कहते हो कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट चलो छोड़ो, थोड़ा ब्रॉडर टर्म ले लेते हैं, डेवलपमेंट। अगर मैं कहती हूँ कि कहीं पर डेवलपमेंट हो रहा है तो डेवलपमेंट सिर्फ और सिर्फ आपके पास रिसोर्स होने चाहिए, तभी आपके पास डेवलपमेंट होगा। India rich in resources, very very rich in resources, ठीक है। ब्रिटेन बिल्कुल भी रिसोर्स नहीं उनके पास अच्छे से, लेकिन उनके पास क्या थी? टेक्नोलॉजी। क्या थी उनके पास? टेक्नोलॉजी, ठीक है। उनके पास थे इंस्टीट्यूशंस, रिलेशनशिप है रिसोर्स के बीच में, टेक्नोलॉजी के बीच में, इंस्टीट्यूशन के बीच में। उन्होंने क्या किया, रिसोर्सेज उन्होंने इंडिया से लिए, टेक्नोलॉजी और इंस्टीट्यूशंस उनके खुद के पास थे, और इंडिया के रिसोर्सेज के थ्रू उन्होंने अपनी खुद की कंट्री की डेवलपमेंट करवा ली, ठीक है। और इंडिया सोने की चिड़िया है, था मतलब अब तो नहीं है, सारा ले गए लोग लूट गए, पर इंडिया सोने की चिड़िया है, बर्ड ऑफ गोल्ड। लेकिन जब इतने ही अच्छे रिसोर्सेज थे हमारे पास तो हम अभी डेवलपिंग क्यों हैं, हम डेवलप्ड क्यों नहीं हैं? रीज़न बीइंग हमारे पास उस टाइम पर टेक्नोलॉजी नहीं थी, रिसोर्सेज थे, टेक्नोलॉजी नहीं थी, इंस्टीट्यूशंस नहीं थे, और यही रीज़न है जिस वजह से India is right now in the stage of developing but not developed. और हिस्ट्री ऑफ कॉलोनाइजेशन से पता चलता है कि इंडिया के पास कितने ज़्यादा रिसोर्सेज है, और यही एक मेन रीज़न था फॉरेन इन्वेडर्स का, मतलब कि फॉरेन लोगों के यहाँ पे आने का और इन्वेड करने का। इस पैराग्राफ में आपको यही बताया गया है, ठीक है। देखो, रिसोर्सेज कंट्रीब्यूट टू डेवलपमेंट, ठीक है, accompanied by technological development, institutional changes. India ने कॉलोनाइजेशन को सफ़र किया है। इंडिया की डेवलपमेंट इन जनरल और resource development particularly does not only involve availability of resource. देखो यही चीज़ है, सिर्फ अवेलेबिलिटी ऑफ रिसोर्स नहीं देखा जाता है, but also technology, quality of human resource and historical experiences of the people. इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा जापान के, जापान जो है उसके पास ह्यूमन डेवलपमेंट, उसका ह्यूमन डेवलपमेंट बहुत अच्छा है, उसके पास ह्यूमंस जो है, ह्यूमन रिसोर्स बहुत अच्छे से उन्होंने यूज़ करा हुआ है। कैसे यूज़ करा हुआ है, उनके पास रिसोर्सेज इतने नहीं हैं, लेकिन उनके ह्यूमंस इतने एक्सपर्ट है, उन्होंने टेक्नोलॉजी को इतने अच्छे से यूज़ किया हुआ है कि कम रिसोर्सेज होने के बाद भी वो डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है। अब है कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्स। रिसोर्स इतने इंपॉर्टेंट है, कंजर्वेशन होना ही चाहिए, ठीक है। अब कंजर्वेशन जो है रिसोर्स का होना चाहिए, ये बहुत ज़्यादा वाइटल इंपॉर्टेंट एक्टिविटी है, लेकिन क्या है, इरेशनल कंजम्पशन है, बहुत ज़्यादा लोग यूटिलाइज़ कर रहे हैं, इस वजह से सोशियो इकोनॉमिक और इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स हो रही है। इसको ओवरकम करने के लिए रिसोर्स कंजर्वेशन जो है हर एक लेवल पे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और पास्ट में जो लोग थे वो इन चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा कंसर्न थे। गांधी जी ने एक बार ये बोला था, there is enough for everybody's need but not for anybody's greed, कि हर एक इंसान की नीड सेटिस्फाई हो जाए इतना धरती माँ के पास है, लेकिन हर एक इंसान का लालच, ग्रीड सेटिस्फाई हो जाए उतना अब धरती माँ के पास भी नहीं है। Because greed is like the more you satisfy the more it grows. जितना आप उसको सेटिस्फाई करने की कोशिश करोगे उतनी वो बढ़ती जाएगी। He place the greedy and selfish individual, और उन्होंने कहा है कि जो ग्रीडी और सेल्फिश इंडिविजुअल है वही exploitive nature of modern technology है। जो लोग जो है, जो ग्रीडी है, सेल्फिश है, यही जो है इनका, इनका जो नेचर है मॉडर्न टेक्नोलॉजी का, यही रूट कॉज है रिसोर्स डिप्लीशन का ग्लोबल लेवल के। He was against mass production and wanted, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, एक लाइन, एक वन मार्क में टू मार्कर में ये चीज़ भी आ सकती है आपकी।
कि ये आप गांधी जी ने स्टेटमेंट दिया था, ये स्टेटमेंट भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है, ये स्टेटमेंट था, ये स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है that there is enough for everybody's greed but not for anybody's need. तो यहाँ पे कहना क्या चाहते थे, तो उन वो उन्हें लगता था कि root cause of for resource development at the global level क्या है, तो ग्रीडी और सेल्फिश इंडिविजुअल जो कि एक्सप्लॉइट कर रहे हैं नेचर को, ठीक है। और वो चाहते थे कि he was against mass production, कि प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा अमाउंट में हो, वो ये चीज़ अवॉइड करते थे और and wanted to replace it with production by masses. Production by masses का मतलब क्या हुआ, मास प्रोडक्शन का मतलब क्या हो गया कि हमने एक प्रोडक्ट है, लेट्स से गोल्ड की ज्वेलरी हो गई, ठीक है, मैं इस पूरे चैप्टर में गोल्ड के पीछे पड़ी हूँ, गोल्ड से पढ़ाऊँगी पूरा। अब देखो गोल्ड की ज्वेलरी हो गई, गोल्ड का कोई ज्वेल है, ठीक है, मैंने बहुत ज़्यादा अमाउंट में इसको प्रोड्यूस कर दिया, ये चीज़ गलत है। गांधी जी ने बोला ये चीज़ गलत है, पर प्रोडक्शन बाय मासेस सही है। प्रोडक्शन बाय मासेस मतलब मैंने गोल्ड को यूज़ करके आगे ज्वेल बनाया, वो सही है, वो सही है। और मैंने उस उस और मैं जिस और अगर मैं प्रोसेस में like I am using labour, मेरे पास बहुत सारी लेबर है और मैं उस लेबर को, मेरे पास लेट्स से टेन थाउजेंड वर्कर्स है और मैं सारे टेन थाउजेंड वर्कर्स को यूज़ करके प्रोडक्शन कर रही हूँ, वो सही है। क्यों सही है? इससे हर एक लेबर के पास पैसा जाएगा और इंसान जो मालिक है वहाँ का, वो सिर्फ जो अपना बेनिफिट देख रहा है उसे आगे भी देखना चाहिए। अब ये वाला जो है ना बच्चा, ये वाला पैराग्राफ ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए कि स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल जो है, स्मॉल इज़ ब्यूटीफुल ये स्मेशर की बुक थी, ठीक है, इन्होंने गांधीयन फिलोसफी प्रेजेंट करी थी, ठीक है। और क्या था, और ये आर कॉमन फ्यूचर, ये एक और बुक है, ठीक है, जो कि क्या है आपकी दिस रिपोर्ट इंट्रोड्यूस। अब देखो, और ये ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट, तो ये क्या है कि जो the seminal contribution with respect to resource conservation जो है, कंजर्वेशन करना है हमें ग्लोबल लेवल पे, वो ब्रंटलैंड कमीशन रिपोर्ट 1987 इस पे हुआ था, ठीक है। बाकी जो है आपका this report introduce the concept of sustainable development, इसमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट था और ये सब कुछ था। और सब्सिक्वेंटली इस टॉपिक पे एक बुक पब्लिश हुई थी जिसका नाम क्या था, our common future, and another significant contribution was made at Brussels earth summit. ये तो हमने पढ़ लिया अर्थ समिट, ठीक है, ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ थी, ठीक है। ये हो गया हमारे इस चैप्टर की वीडियो का part 1। In part 2 will continue with land resources. I hope you will learn from this video. आपको समझ आया होगा, कोई डाउट है so please write it in the comment section. If you like my video please like it, और अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए regularly please subscribe my channel. Thank you so much for watching. Bye.